29 जुलाई सावन महीने के दूसरे सोमवार के दिन बस घर के इस कोने में शिव पुराण के अनुसार चुपचाप रख देना। एक रुपए का सिक्का भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से खुशियों से भर जाएगा। आपका घर आपकी हर मनोकामना होगी, पूरी आपके घर पर होगी। धन की वर्षा एक ही दिन के उपाय से बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, सावन का पवित्र महीना 22 जुलाई से शुरू हो चुका है और इसका समापन 19 अगस्त को होगा। लेकिन हिंदू पंचांग के अनुसार इस बार सावन महीने के दूसरे सोमवार के दिन 26 तरीके के शुभ योग बनने जा रहे हैं, जिसमें शिव योग, धन योग, नक्षत्र योग, अमृत सिद्धि योग और ग्रह योग जैसे शुभ योग का निर्माण हो रहा है। यानी कि दोस्तों, यह सावन का सोमवार का दिन जो आने वाला है, यह अपने आप में एक विशेष और खास दिन होगा, जिस दिन की गई पूजा साधना क्रिया खाली जा ही नहीं सकती। क्योंकि दोस्तों, सावन का पवित्र महीना वही महीना होता है जिस दौरान भगवान विष्णु जी निद्रा अवस्था में चले जाते हैं और पूरी धरती का कार्यभार भगवान भोलेनाथ के हाथों में हो जाता है। वेद पुराणों में वर्णित है कि सावन के पवित्र महीने में भगवान भोलेनाथ जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होते हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाते हैं। कई ग्रंथों में तो यहां तक लिखा हुआ है कि सावन महीने के सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ धरती पर वास करने आते हैं। इसीलिए दोस्तों, भारत ही में नहीं विदेशों में भी सावन सोमवार का व्रत लाखों ही में नहीं करोड़ों की संख्या में लोग रखते हैं। क्योंकि दोस्तों, हर व्यक्ति यह बात जानता है, जब से यह धरती बनी है तब से भगवान भोलेनाथ की पूजा होती हुई चली आ रही है और जब तक यह दुनिया रहेगी तब तक भगवान भोलेनाथ की महिमा गाई जाती रहेगी। जो भी व्यक्ति सावन सोमवार के व्रत को रखता है, उस व्यक्ति को उसके पिछले जन्मों के पापों से मुक्ति मिल जाती है, उसको मोक्ष की प्राप्ति होती है, उसके लिए स्वर्ग के दरवाजे खुल जाते हैं। दूसरी तरफ हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है कि अगर आप सावन सोमवार के दिन कोई भी उपाय करेंगे, उस उपाय का आपको पलट करके लाभ मिलेगा। और दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, 144 वर्षों बाद सावन के दूसरे सोमवार के दिन 26 तरीके के शुभ योग बन रहे हैं। और इस दिन सिर्फ अगर आप चुपचाप एक रुपए के सिक्के वाला उपाय शिव पुराण के अनुसार कर लेते हैं, जिसकी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, तो दोस्तों सिर्फ इतना उपाय करने के बाद न केवल आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानी, कष्ट और दिक्कतों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि आपकी कोई भी मनोकामना हो। मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे, करियर कारोबार में आपको सफलता देखने को मिलेगी, अचानक से आपका बैंक बैलेंस बढ़ने लग जाएगा। इस उपाय को करने के बाद कोर्ट कचहरी में चल रहे हैं मामलों में आपको जीत हासिल होगी और मानकर चलिए आने वाला समय आपके लिए बहुत ही कल्याणकारी होगा, बहुत ही सौभाग्यशाली होगा।
अब आप सोच रहे होंगे कि एक रुपए के सिक्के का उपाय करके आपको भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद कैसे मिल सकता है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दे दोस्तों, जो एक रुपए का सिक्का होता है वह स्टेनलेस स्टील का बना होता है। स्टेनलेस स्टील जो होती है वह शनि ग्रह, बृहस्पति ग्रह और शुक्र ग्रह का कारक होती है। शनि ग्रह जो होता है इसका सीधा संबंध एक व्यक्ति के स्वास्थ्य से होता है। दूसरी तरफ बृहस्पति ग्रह एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य राहु केतु नवग्रह से जुड़ा होता है और जो शुक्र ग्रह होता है ये एक व्यक्ति के जीवन के धन संपदा से जुड़ा होता है। जिस व्यक्ति का शुक्र ग्रह उसका साथ देता है वह व्यक्ति अपने आप करोड़पति बन जाता है। और आपको हम वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं कि अगर आप सावन महीने के सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ के सामने कोई भी उपाय करेंगे, उस उपाय का आपको पलट करके लाभ जरूर मिलेगा। और दोस्तों, यह सावन का सोमवार का दिन हिंदू पंचांग के अनुसार बहुत ही पवित्र और पूजनीय दिन होगा, जिसका समय 144 वर्षों बाद आया है। और इस दिन साधारण से एक रुपए के सिक्के का उपाय आपको शिव पुराण के अनुसार करना है। बस इस उपाय को करने की शर्त यह है कि आपको हर उपाय को सही मुहूर्त पर करना होगा, और जिसकी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं, इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि महादेव जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर और आपके परिवार पर बना रहे, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से इस साल आप करोड़पति बन जाए, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो आप इस सावन के महीने के दौरान करके लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह है शुक्र ग्रह का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, मान लीजिए पहले आपके जीवन में धन आ रहा था, अब आपके जीवन में धन आना बंद हो गया। पहले आपका व्यापार चल रहा था, अब आपका व्यापार चलना बंद हो गया है। आप धन संबंधित परेशानियों में फंसे हुए हैं, तो समझ जाइए दोस्तों, आपका शुक्र ग्रह आपका साथ देना छोड़ चुका है, जिसके चलते आप आर्थिक कष्ट और आर्थिक परेशानी का सामना कर रहे हैं। तो सिर्फ आपको यह करना है कि सावन महीने के इस सोमवार के दिन आपको दो एक रुपए के सिक्के लेना है, आपको एक लोटा जल लेना है और भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है। मंदिर जाने के बाद सबसे पहले आपको शिवलिंग पर जाना है। शिवलिंग पर अपना मुख उत्तर की तरफ करना है, क्योंकि शिवलिंग के उत्तर की तरफ माता पार्वती जी और भगवान भोलेनाथ जी का वास होता है।
अब आपको एक लोटा जल शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। दो सिक्कों को अपने हाथ में पकड़ना है और भगवान भोलेनाथ के बीज मंत्र का जप 108 बार करना है। बीज मंत्र है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। अब इन दो सिक्कों को आपको अपने घर पर लाना है। एक सिक्के को आपको अपनी अलमारी में तिजोरी में दक्षिण दिशा में रख देना है। दूसरे सिक्के को आपको अपने पर्स में रख लेना है। बस पर्स आपका चमड़े का नहीं होना चाहिए, इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा, वरना इस उपाय का आपको लाभ नहीं मिलेगा। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस सावन महीने के सोमवार के दिन कर लिया तो यह सिक्के अभिमंत्रित हो जाएंगे और भगवान शिव के आशीर्वाद की तरह आपके लिए काम करेंगे, जिसके बाद हमेशा शुक्र ग्रह आपका साथ देगा। आप धन संबंधित जो भी निर्णय लेंगे उस निर्णय से आपको फायदा पहुंचेगा। आपके जीवन में धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की वृद्धि होगी। आपके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे। इस उपाय को करने के बाद आप खुद देखेंगे कि आपको अपने जीवन के समस्त प्रकार के आर्थिक का आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। अगला उपाय है भाग्य का साथ पाने का महा उपाय। दोस्तों, हम आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं कि एक व्यक्ति के जीवन के भाग्य राहु केतु का जो ग्रह होता है वह बृहस्पति ग्रह होता है। और अगर आपको दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा रहता है, आप छोटे छोटे काम करते हैं, उसमें बड़ी दिक्कत आती है, तो समझ जाइए आपका बृहस्पति ग्रह आपका साथ देना छोड़ चुका है। लेकिन आप परेशान मत हो, एक छोटा सा उपाय हम आपको बता दे रहे हैं। इस उपाय को अगर आप इस सावन के सोमवार के दिन कर लेंगे तो आपका बृहस्पति ग्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा और आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। सावन के सोमवार के दिन आपको सुबह के वक्त अच्छी तरीके से नहा लेना है और आपको एक लोटा जल लेना है और एक रुपए का सिक्का लेना है। आपके घर के पास जो भी पीपल का पेड़ है वहां पर आपको जाना है, क्योंकि दोस्तों जो पीपल का पेड़ होता है यह हमारे हिंदू धर्म में बहुत ही पूजनीय पेड़ माना जाता है। शास्त्रों में वर्णित है कि सावन के सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ पीपल के पेड़ में वास करने आते हैं। तो आपको सिर्फ यह करना है कि इस सावन के सोमवार के दिन अच्छी तरीके से नहाने के बाद एक लोटा जल और एक रुपए का सिक्का लेना है और घर के पास आपके जो भी पीपल के पेड़ है वहां पर आपको जाना है। सबसे पहले पीपल के पेड़ को आपको एक लोटा जल देना है। पीपल पेड़ की आपको आठ परिक्रमा लगानी है। परिक्रमा लगाते वक्त आपको ओम नमः शिवाय हर हर महादेव का जाप करते रहना है। ध्यान रखिएगा, जितनी देर आप परिक्रमा लगा रहे हैं उतनी देर आपके हाथ में एक रुपए का सिक्का होना चाहिए। अब आपको अपने घर वापस चले आना है। ये जो एक रुपए का सिक्का आपने अपने हाथ में रखा था परिक्रमा लगाते वक्त, इसको आपको अपने उस कमरे में रख लेना है जिस कमरे में आप अपना सबसे ज्यादा समय बिताते हैं। सिर्फ इतना उपाय इस सावन के सोमवार के दिन कर लीजिएगा।
यकीन मानिए दोस्तों, आपका बृहस्पति ग्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा। आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी, आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। बस इस उपाय को करने के बाद कभी भी आप लोग तामसिक भोजन जो होता है, जैसे शराब, मदिरा, मांस, मछली, अंडा इत्यादि मत खाइएगा, वरना दोस्तों इस उपाय का आपको लाभ कभी भी नहीं मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, पहले आपका व्यापार चल रहा था, अब आपका व्यापार चलना बंद हो गया है, तो समझ जाइए आपके व्यापार को नजर लग गई है। और दोस्तों, नजर इतनी खतरनाक चीज होती है जो हरे पेड़ को भी सुखा देती है। और अगर आप चाहते हैं कि आपका व्यापार चल जाए तो बस एक काम कीजिएगा कि इस सावन के सोमवार के दिन आपको अच्छी तरीके से नहा लेना है, एक लोटा जल लेना है, एक सफेद कपड़ा लेना है और सफेद कपड़े में एक मुट्ठी चावल आपको डाल देना है। इस चावल के ऊपर आपको एक रुपए का सिक्का रखना है और इस सफेद कपड़े की पोटली बना लेनी है। देखिए दोस्तों, जो चावल होता है इसको हमारे हिंदू धर्म में अक्षत बोलते हैं। अक्षत चावल जब भी भगवान शिव जी की पूजा में इस्तेमाल किया जाए वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। अब आपको भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना है। मंदिर जाने के बाद एक लोटा जल आपको शिवलिंग पर अर्पित करना है। ये जो चावल की पोटली आप लाए हैं, इस पोटली को आपको शिवलिंग से छुआ लेना है और इसको लाना है, अपनी अलमारी में तिजोरी में रख देना है, जहां से आप अपने पैसे रुपए का लेन देन करते हैं। सिर्फ इतना उपाय कर लीजिए, ये चावल की पोटली भगवान शिव जी का आशीर्वाद आपके लिए बन जाएगी, जिसके बाद आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, आपका व्यापार चल पड़ेगा। आपके व्यापार को जो नजर लगी है, इस उपाय को करने के बाद वह पूरी तरह से खत्म हो जाएगी, क्योंकि भगवान भोलेनाथ किसी व्यक्ति को आशीर्वाद दे दे तो उस व्यक्ति का साक्षात काल भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता है।